Hello friends, आज हम बात करेंगे और एक नए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सेट के बारे में जो कि अर्थशास्त्र यानी Economics के हैं और ये सेट नंबर एट है। तो यदि आप किसी दूसरे सब्जेक्ट के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सेट को देखना चाहते हैं तो वीडियो के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और यदि आप हमारे हर अपडेट से जुड़े रहना चाहते हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, किस पंचवर्षीय योजना के दौरान देश में तीन लौह इस्पात संयंत्र स्थापित किए गए? इसका सही आंसर होगा द्वितीय। बंद अर्थव्यवस्था से आप क्या समझते हैं? इसका सही आंसर होगा आयात निर्यात बंद। भारत में प्रच्छन्न बेरोजगारी सामान्यतः दिखाई देती है। इसका सही आंसर होगा कृषि क्षेत्र में। भारत के किस राज्य में गरीबों का प्रतिशत सबसे अधिक है? इसका सही आंसर होगा उड़ीसा। भारतीय अर्थव्यवस्था के उदारीकरण का अग्रदूत किसको कहा जाता है? इसका सही आंसर होगा डॉक्टर मनमोहन सिंह। किसी अर्थव्यवस्था में क्षेत्रों को सार्वजनिक और निजी में किस आधार पर वर्गीकृत किया जाता है? इसका सही आंसर होगा उद्यमों का स्वामित्व। भारत की राष्ट्रीय आय में सर्वाधिक योगदान है। इसका सही आंसर होगा सेवा क्षेत्र। देश में राष्ट्रीय न्याय दर्श की स्थापना कब हुई? इसका सही आंसर होगा उन्नीस सौ पचास। निम्न में किस राज्य की प्रति व्यक्ति आय सबसे अधिक है? इसका सही आंसर होगा गोवा। भारत में राष्ट्रीय आय की गणना में किस विधि का प्रयोग किया जाता है? इसका सही आंसर होगा ए और बी दोनों, यानी आय विधि और उत्पत्ति गणना विधि। हिंदू वृद्धि दर किससे संबंधित है? इसका सही आंसर होगा राष्ट्रीय आय से। भारत में राष्ट्रीय आय समकों का आकलन किसके द्वारा किया जाता है? इसका सही आंसर होगा केंद्रीय सांख्यिकी संगठन। निम्नलिखित में आर्थिक विकास की बेहतर माप कौन सी है? इसका सही आंसर होगा प्रति व्यक्ति आय। देश के लिए राष्ट्रीय आय का पहला अनुमान किसने तैयार किया था? इसका सही आंसर होगा दादा भाई नौरोजी।
किन देशों की मुद्रा प्रायः हार्ड करेंसी होती है? इसका सही आंसर होगा विकसित देशों की। ऐसी विदेशी मुद्रा जिसमें शीघ्र पलायन कर जाने की प्रवृत्ति हो वह कहलाती है। इसका सही आंसर होगा गर्म मुद्रा। निम्नलिखित में से कौन मुद्रा का कार्य नहीं है? इसका सही आंसर होगा मूल्य का स्थिरीकरण। सरकार द्वारा पुरानी मुद्रा को समाप्त कर नई मुद्रा चलाना क्या कहलाता है? इसका सही आंसर होगा विमुद्रीकरण। बाजार के नियम के प्रस्तुतकर्ता कौन थे? इसका सही आंसर होगा जे वी से। लगातार बढ़ती कीमतों की प्रक्रिया होती है। इसका सही आंसर होगा मुद्रास्फीति। मुद्रास्फीति के कारण सबसे अधिक हानि होती है। इसका सही आंसर होगा लेनदार को। मुद्रास्फीति से लाभान्वित होता है। इसका सही आंसर होगा ऋणी। निम्नलिखित में कौन मुद्रास्फीति के नियंत्रण की विधि नहीं है? इसका सही आंसर होगा ब्याज दर में कमी। गिल्ट एल्ट बाजार किससे संबंधित है? इसका सही आंसर होगा सोना चांदी। प्रति व्यक्ति आय निकालने के लिए राष्ट्रीय आय को भाग दिया जाता है। इसका सही आंसर होगा देश की कुल जनसंख्या से। निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र भारत के सकल घरेलू उत्पाद को सर्वाधिक योगदान देता है? इसका सही आंसर होगा तृतीयक क्षेत्र। राज्य एवं राष्ट्रीय स्तर पर गरीबी का अनुमान लगाने के लिए योजना आयोग किसके सूत्र का प्रयोग करता है? इसका सही आंसर होगा डी टी लकड़ावाला। निर्धनता का सर्वाधिक प्रकोप वाला राज्य है। इसका सही आंसर होगा बिहार व उड़ीसा। यू एन डी पी की मानव विकास रिपोर्ट में भारत को किस श्रेणी में रखा गया है? इसका सही आंसर होगा मध्यम मानव विकास श्रेणी। योजना काल में राष्ट्रीय आय में किस क्षेत्र का योगदान घटा है? इसका सही आंसर होगा कृषि।
भारत की राष्ट्रीय आय अनुमानित होती है। इसका सही आंसर होगा केंद्रीय सांख्यिकी संगठन द्वारा। भारत में स्थिर मूल्यों पर सकल घरेलू उत्पाद के प्रकलन के लिए वर्तमान में आधार वर्ष है। इसका सही आंसर होगा उन्नीस सौ निन्यानवे से दो हज़ार। जिस मुद्रा में भुगतान करने पर लेनदार कानूनी तौर पर स्वीकार करने से इनकार नहीं कर सकता है उसे क्या कहते हैं? इसका सही आंसर होगा विधि ग्राह्य मुद्रा। मुद्रास्फीति से बाजार की वस्तुएं, इसका सही आंसर होगा महंगी हो जाती है। वह अवस्था जिसमें मुद्रा का मूल्य गिर जाता है और कीमतें बढ़ जाती है क्या कहलाती है? इसका सही आंसर होगा मुद्रास्फीति। अर्थव्यवस्था की वैसी स्थिति जिसमें मुद्रास्फीति के साथ मंदी की स्थिति होती है क्या कहलाती है? इसका सही आंसर होगा स्टैगफ्लेशन। मुद्रा स्वयं मुद्रा का निर्माण करती है, यह परिभाषा किसने प्रस्तुत की? इसका सही आंसर होगा क्रोमर। ग्रेशम का नियम निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? इसका सही आंसर होगा मुद्रा के प्रचलन। आर एन मल्होत्रा समिति ने किस क्षेत्र से संबंधित सुधारों के लिए रिपोर्ट प्रस्तुत की थी? इसका सही आंसर होगा बीमा क्षेत्र। भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड की स्थापना कब की गई थी? इसका सही आंसर होगा उन्नीस सौ अठासी में। तो फ्रेंड्स अभी के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, वंदे मातरम।